स्वागत है आप सभी का स्टैटिक जीके में। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है क्योंकि आज हम डिस्कस करेंगे nayi niyuktiyan यानी कि new appointment के बारे में। 6 सितंबर 2020 तक जितनी भी nayi niyuktiyan हुई हैं उन सभी के बारे में डिटेल में हम पढ़ने की कोशिश करेंगे इस पूरी वीडियो में। तो जरूरी है कि आप लोग प्लीज वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिएगा और शेयर करिएगा। वीडियो पहली बार देख रहे हैं, मेरी आवाज को आप पहली बार सुन रहे हैं तो सब्सक्राइब बटन पर प्रेस जरूर करिएगा। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन नियुक्त हुए हैं, यानी कि यहां पर बात सीएजी की की जा रही है। ठीक है, तो अभी हाल ही में गिरीश चंद्र मुर्मू को सीएजी नियुक्त किया गया है। ठीक है, बात यहां पर आई है कि अगर सीएजी की तो उसका जो फुल फॉर्म होता है वो है कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल। ठीक है, आपके भारतीय संविधान में आर्टिकल 148 के अंतर्गत आते हैं सीएजी और इनकी जो नियुक्ति होती है वो करते हैं राष्ट्रपति। बात करें अगर वेतन की तो जो सीएजी है इनकी जो सैलरी है, इनका जो वेतन है वो है ढाई लाख रुपए। ठीक है, गिरीश चंद्र मुर्मू की यहां पर हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा, तो आपको पता होगा अभी हाल ही में आर्टिकल 370 को जम्मू और कश्मीर से हटा दिया गया और जम्मू को जो है एक अलग सा यूनियन टेरिटरीज बना दिया गया। तो पहले जो है जम्मू कश्मीर के पहले उपराज्यपाल बनाए गए आपके गिरीश चंद्र मुर्मू साहब, और इस टाइम पे प्रेजेंट टाइम में सीएजी भी कौन है, गिरीश चंद्र मुर्मू। ठीक है, बात आती है कौन से नंबर के सीएजी हैं, तो ध्यान रखिएगा ये चौदहवें नंबर के सीएजी अभी बनाए गए हैं और इन्होंने राजीव महर्षि का जो है स्थान लिया है और राजीव महर्षि आपके तेरहवें नंबर के सीएजी थे। ठीक है, जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हर एक क्वेश्चन से बन सकते हैं सारे इस वीडियो में हम डिस्कस कर लेंगे, तो जरूरी है कि पूरी वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। सेकंड क्वेश्चन है आपके सामने कि भारत के नए महालेखा नियंत्रक के रूप में कौन नियुक्त हुआ है। फर्स्ट वाले क्वेश्चन में हमने देखा था सीएजी के बारे में, लेकिन यहां पर कह रहा है सीजीए के बारे में। सीजीए का फुल फॉर्म होता है कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंटेंट और ये बनाई गई हैं अभी हाल ही में सोमा राय बर्मन जी। बात आती है कौन से नंबर की ये सीजीए बनाई गई है, तो ये चौबीसवें नंबर की सीजीए बनाई गई हैं। आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि फीमेल कैटेगरी में इनका क्रम कौन सा है, तो आप बताओगे सातवें नंबर की ये सीजीए हैं फीमेल कैटेगरी में। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ कि वर्तमान में चयन समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। यहां पर बात चयन समिति की बात की जा रही है तो आपको ध्यान रखना है सुनील जोशी, यानी कि जो ए ऑप्शन आपके सामने है, इनको चयन समिति का अध्यक्ष नियुक्त कर दिया गया है। यहां पर बी ऑप्शन आपके सामने है सौरभ गांगुली, जो कि अभी हाल ही में बीसीसीआई के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त हुए हैं। सी ऑप्शन है जय शाह, जो कि आपके गृह मंत्री अमित शाह जी के सुपुत्र हैं और इनको बीसीसीआई का सचिव नियुक्त किया गया है। ठीक है, तो हर एक क्वेश्चन को आपके मैं ऑप्शन को भी डिस्कस करने की कोशिश कर रहा हूं जो भी इंपॉर्टेंट बन सकते हैं। फोर्थ क्वेश्चन आपके सामने है कि वर्तमान में भारत का नया वित्त सचिव किसे नियुक्त किया गया है। इजी सा क्वेश्चन है, आपको पता होगा अजय भूषण पांडे को भारत का नया वित्त सचिव नियुक्त किया गया है। तो ए ऑप्शन हमारा इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। और नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव कि वर्तमान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के निजी सचिव कौन बनाए गए हैं। यहां पर प्रधानमंत्री के निजी सचिव की बात की जा रही है। ध्यान रखिएगा हार्दिक सतीश चंद्र शाह जी को, यानी कि जो डी ऑप्शन है, इनको नरेंद्र मोदी का निजी सचिव नियुक्त कर दिया गया है। फोर्थ वाले क्वेश्चन में एक चीज मैंने आपको नहीं बताई जो कि इंपॉर्टेंट थी। एग्जाम में आपके क्वेश्चन बनता है जो एक रुपए का नोट होता है उस एक रुपए के नोट में किसके साइन होते हैं, तो आप ध्यान रखिएगा वित्त सचिव के दस्तखत होते हैं एक रुपए के नोट पर। ठीक है, बाकी जितने नोट होते हैं उसमें गवर्नर के साइन होते हैं, लेकिन जो स्पेशली एक रुपए का नोट होता है उसमें वित्त सचिव के दस्तखत होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने कि वर्तमान में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के नए सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। फिफ्थ क्वेश्चन में हमने बात की थी कि प्रधानमंत्री के नए सचिव के रूप में, यहां पर हम बात कर रहे हैं राष्ट्रपति के नए सचिव के रूप में, तो आपको सामने यहां पर कपिल देव त्रिपाठी जो होगा वो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। इनको हम केडी त्रिपाठी भी कहते हैं, तो सी ऑप्शन हमारा इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। यहां पर बात आई है राष्ट्रपति की, तो जो हमारे राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद जी, ये कौन से नंबर के राष्ट्रपति हैं, तो ये चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति हैं। बात करते हैं ये कहां के रहने वाले हैं, तो इनका जो घर है वो कानपुर के रहने वाले हैं, ये उत्तर प्रदेश में पड़ता है कानपुर। जो पोस्ट की बात अगर हम करें, राष्ट्रपति के पद की बात करें तो आर्टिकल 52 के तहत आता है। और अगर हम सैलरी की बात करते हैं तो राष्ट्रपति की जो सैलरी है वो पांच लाख रुपए है और जो मिनिमम एज होती है राष्ट्रपति बनने की वो 35 साल होती है। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने कि गूगल पे इंडिया का नया सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है, यानी कि न्यू एडवाइजर किसे नियुक्त किया गया है गूगल पे इंडिया का। जो आपके सामने सी ऑप्शन दिख रहा है शिखा शर्मा, इनको जो है गूगल पे इंडिया का नया सलाहकार नियुक्त किया गया है, तो सी ऑप्शन हमारा इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। बात आई है यहां पर गूगल की, तो हम जान लेते हैं कि इसकी स्थापना कब हुई थी। गूगल की स्थापना हुई थी 1998 में और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है कैलिफोर्निया यूएसए में। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। हाल ही में गूगल ने अपना तकनीकी सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है। हमने अभी सेवंथ क्वेश्चन में न्यू एडवाइजर की बात की थी, यहां पर हम बात कर रहे हैं तकनीकी सलाहकार की, यानी कि टेक्निकल एडवाइजर कौन नियुक्त किया है गूगल ने। ध्यान रखिएगा एट्थ का ए ऑप्शन अपर्णा दुबे को अभी हाल ही में टेक्निकल एडवाइजर नियुक्त किया है गूगल ने। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। यहां पर बात आ गई है बीसीसीआई के पहले लोकपाल कौन बने हैं। बात आई है बीसीसीआई की, समझने की कोशिश करिएगा, जो बीसीसीआई है उसका फुल फॉर्म होता है Board of control for cricket in India, जिसको हिंदी में कहते हैं भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड, जिसकी स्थापना हुई थी 1928 में और इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। ठीक है, तो अभी हाल ही में बीसीसीआई के पहले लोकपाल बनाए गए हैं डीके जैन साहब, तो ए ऑप्शन यहां पर हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। यहां पर बीसीसीआई के लोकपाल की बात हुई है, आप इस चीज को ध्यान रखिएगा। बहुत से लोग पिनाकी चंद्र घोष को लगा देंगे, लेकिन आपको यहां पर क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। यहां पर बीसीसीआई के लोकपाल की बात की जा रही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन की नाबार्ड का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है। बात आई है यहां पर नाबार्ड की, तो हम जानते हैं नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या होता है, National Bank of Agriculture and Rural Development होता है नाबार्ड का फुल फॉर्म, जिसको हिंदी में कहते हैं राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक, जिसकी स्थापना हुई थी 1982 में और हेडक्वार्टर है इसका मुंबई में। तो अभी इसका नया अध्यक्ष बनाए गए हैं गोविंद राजू चिंटाला, तो सी ऑप्शन हमारा इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 11 आपके सामने कि अखिल भारतीय शतरंज संघ का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है। यहां पर अखिल भारतीय शतरंज संघ की बात की जा रही है, तो इसके अध्यक्ष अभी नियुक्त किए गए हैं अजय पटेल साहब, तो बी ऑप्शन हमारा इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12 पे कि वर्तमान में इंडियन स्टील एसोसिएशन के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं। अभी हाल ही में यूपीपीएससी का पेपर हुआ है कुछ हफ्तों पहले, उसमें यह क्वेश्चन आया हुआ था, तो आप सोच सकते हो कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इंडियन स्टील एसोसिएशन के अभी हाल ही में अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं दिलीप उमेन साहब, तो ए ऑप्शन हमारा इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। वीडियो मेरी पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब बटन प्रेस जरूर करिएगा सभी लोग। थर्टीन क्वेश्चन है कि वायुसेना के उपाध्यक्ष के रूप में कौन नियुक्त हुए हैं। यहां पर उप अध्यक्ष की बात की जा रही है, अध्यक्ष की बात नहीं की जा रही है। थर्टीन का जो डी ऑप्शन आपके सामने लिखा हुआ है, हरजीत सिंह अरोड़ा को उप अध्यक्ष नियुक्त किया गया है वायुसेना का। अगर यहां पर हम बात करते हैं अध्यक्ष की, अगर यहां पर अध्यक्ष पूछा होता तो आप बताते राकेश सिंह भदौरिया, लेकिन यहां पर बात उप अध्यक्ष की की जा रही है तो आप बताओगे हरजीत सिंह अरोड़ा, तो डी ऑप्शन हमारा इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 14 पे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारतीय नौसेना की पहली महिला पायलट कौन बनी है। जिस भी क्वेश्चन में पहला लग जाता है वो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने के 99.9 चांसेस होते हैं, क्योंकि पहला जहां पर लगा होता है क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो अभी हाल ही में भारतीय नौसेना की जो पहली महिला पायलट बनाई गई वो है लेफ्टिनेंट शिवांगी, तो ए ऑप्शन हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा। एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करेगा, आपको लेफ्टिनेंट शिवांगी और भावना कांत जो आपको बी ऑप्शन दिख रहा है ये दोनों साथ में ही देगा। ध्यान रखिएगा, जो लेफ्टिनेंट शिवांगी है ये नौसेना की जो है पहली महिला पायलट बनाई गई है, लेकिन जो भावना कांत जो बी ऑप्शन आपके सामने दिख रहा होगा ये वायुसेना की पहली जो है महिला पायलट बनाई गई है। ठीक है, तो फोर्टीन का ए ऑप्शन हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 15 आपके सामने कि हाल ही में एनएसजी के महानिदेशक कौन नियुक्त किए गए हैं। बात आई है एनएसजी की, तो इसकी फुल फॉर्म होती है नेशनल सिक्योरिटी गार्ड। इसकी स्थापना हुई थी 1986 में और इसका हेडक्वार्टर यानी कि मुख्यालय है नई दिल्ली में। तो अनूप सिंह को जो ए ऑप्शन आपके सामने दिख रहा होगा, यही इसके महानिदेशक अभी हाल ही में नियुक्त कर दिए गए हैं। ठीक है, वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो प्लीज लाइक बटन प्रेस जरूर करिएगा। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है ये पूछ रहा है। ध्यान रखिएगा जो भगवान लाल साहनी है, ए ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, यही इसके राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। सेवनटीन्थ क्वेश्चन आपके सामने है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि माई-, जो माइक्रोसॉफ्ट के वर्तमान सीईओ कौन बनाए गए हैं। ध्यान रखिएगा अभी बनाए कौन गए हैं, काफी दिनों से हैं सत्या नडेला साहब, तो ए ऑप्शन हमारा इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, बात आई है यहां पर माइक्रोसॉफ्ट की, तो माइक्रोसॉफ्ट की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी आपकी 4 अप्रैल 1975 की और इसके जो संस्थापक हैं वो हैं बिल गेट्स साहब। ठीक है, यहां पर मैंने सिक्सटीन्थ क्वेश्चन में दो चीजें छोड़ दी, आपको सामने बी ऑप्शन होगा अरविंद सक्सेना। हाल ही में अभी इनको यूपीएससी का जो है अध्यक्ष नियुक्त किया गया है और यहां पर सी ऑप्शन है रेखा शर्मा, इनको जो है राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष नियुक्त कर दी है। तो हर एक क्वेश्चन के ऑप्शन को भी मैं आपको तोड़ के समझाने की कोशिश कर रहा हूं। 20 क्वेश्चन है, लेकिन हर एक क्वेश्चन से अगर आप कोशिश करोगे तो आप देख सकते हैं बहुत सारे यहां पर क्वेश्चन तैयार हो रहे हैं। एटीन क्वेश्चन है कि कोल इंडिया के 28वें चेयरमैन कौन बनाए गए हैं। तो ध्यान रखिएगा जो कोल इंडिया है यानी कि सीआईएल कोल इंडिया लिमिटेड के जो अध्यक्ष बनाए गए हैं वो हैं प्रमोद अग्रवाल साहब। तो ए ऑप्शन हमारा इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा और प्रमोद अग्रवाल ने अनिल कुमार झा की जगह ले ली है। बात आई है अगर सीआईएल की, तो इसकी स्थापना हुई थी 1975 में और इसका हेडक्वार्टर है कोलकाता में। तो जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हर एक क्वेश्चन से बन सकते थे हमने इस वीडियो में डिस्कस किए हैं। आई होप कि सब कुछ आपको समझ आया होगा, वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। आप जिस भी ग्रुप में हैं, टेलीग्राम, व्हाट्सएप, हर एक जगह वीडियो को शेयर करिएगा ताकि सभी का बेनिफिट हो सके। And thank you so much for watching this video. Keep smiling, stay home, stay safe.